Hello guys, welcome back to Tellywood updates. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं dhruv tara season 2 के बारे में, because इसका भी जो फैन रिस्पॉन्स है वो आज भी काफ़ी तगड़ा चल रहा है, जहां पर कई सारे कमेंट्स हमें देखने को मिलते हैं dhruv tara season 2 को लेकर। तो जो डिमांड है वो तो हाई है ऑनलाइन वाली। तो आइए जान लेते हैं सीजन 2 का एक्चुअल में क्या स्टेटस है। तो गाइस, dhruv tara जब शो ऑफ एयर गया था, sab tv के कोई भी प्लान्स नहीं थे शो को वापस लेकर आने के, because 8 बजे जैसी बढ़िया टाइम स्लॉट पर भी शो की टीआरपी काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग रही स्टार्टिंग से ही। एंड सोनी लिव पे इसकी जो परफॉर्मेंस थी, यूट्यूब पे जो इसकी परफॉर्मेंस थी वो ज़रूर काफ़ी अच्छी थी एंड वहाँ पे ज़रूर शो का एक बहुत बड़ा काफ़ी अच्छा फ़ैन बेस क्रिएट हो गया था। लेकिन उसके बाद हमें आगे की डेवलपमेंट जो देखने को मिली थी वो ये थी कि dhruv tara के सीज़न 2 के जो चांसेस थे वो बढ़ गए थे। वो इस करके क्योंकि सोनी टीवी हम जानते हैं कि रिवैम्प कर रहा है एंड इसी करके उनको चाहिए कोई ऐसे शोज जिन करके उनकी व्यूअरशिप बढ़ जाए। एंड इसी करके सोनी टीवी कंसीडर कर रहा था कुछ समय के लिए कि dhruv tara के नए सीज़न को वो चैनल चेंज करके यानी कि सोनी टीवी पर लेकर आ सकते थे। लेकिन इसकी जो कंफर्मेशन है हमें देखने को नहीं मिली थी एंड इसके जो कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह हैं कास्ट एंड क्रू के साथ कोई भी साइन नहीं करे गए थे, सिंपली बस प्लान किया जा रहा था एंड अर्ली डिस्कशंस हुई थी कि dhruv tara का नया सीज़न देखने को मिल सकता है सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविज़न के ऊपर। उसके बाद ये शो की डेवलपमेंट बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ी, कोई भी कास्ट क्रू को कोई भी ऑफर्स नहीं भेजे गए, कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं भेजे गए and production and Sony TV के बीच में कोई भी डील नहीं हुई है। एंड एक और काफ़ी बड़ा अपडेट जिसके बारे में हम बात कर लेते हैं कि अगर शो का सीज़न 2 सबको चाहिए तो सब ये भी मांगते हैं कि दोनों जो कास्ट मेंबर्स हैं वो सेम ही रहने चाहिए, है ना। आप लोग भी एग्री करते होंगे इनके साथ। लेकिन जो दो मेन कास्ट मेंबर्स हैं उनमें से एक यानी कि मेन लीड ishaan dhawan, उनको ऑलरेडी अपना नया टीवी सीरियल मिल गया है जो कि इंडिया के सेकंड लीडिंग चैनल पे आने वाले हैं, यानी कि कलर्स टीवी पे इनका नया शो हमें देखने को मिलेगा। डोरी के सीज़न 2 में ये मेन लीड प्ले करते हुए एक लॉयर का कैरेक्टर प्ले करते हुए हमें नजर आएंगे, काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर होने जा रहा है। तो यहाँ पर ishaan dhawan तो अब डोरी 2 में बिजी हो जाएंगे। अब डोरी 2 को आने में भी समय है, 2025 में वो शो आएगा, कब आएगा एंड फिर उसके बाद कितना चलेगा, जितनी टीआरपी आएगी उस सब पे डिपेंड करेगा। एंड जल्द ही Riya Sharma को भी कोई ना कोई अलग सीरियल मिल जाएगा। कहने का मतलब है कि दोनों ही लीड्स जल्द काफ़ी ज़्यादा बिजी हो जाने वाले हैं अपने अलग प्रोजेक्ट्स के साथ। Riya Sharma ने कुछ अलग प्रोजेक्ट्स वगैरह शूट भी किए हैं, लेकिन हाँ किसी टीवी सीरियल के लिए Riya Sharma ने शूट नहीं किया है। तो गाइस, dhruv tara का जो सीज़न 2 है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी अनसर्टेनिटी में है एंड इसके सीज़न 2 के जो चांसेस हैं वो इस समय पे ऑलमोस्ट ज़ीरो हैं, because जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया कि अब तो ishaan dhawan को भी डोरी 2 मिल गया है। लेकिन जो फैंस हैं सुनकर काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट होंगे, लेकिन आप अपनी डिमांड ज़रूर दिखाते रहिए, जिसको भी जो शो अच्छा लगता है उसकी डिमांड तो दिखाते ही रहनी चाहिए होती है। बट एक और काफ़ी रीज़न भी है कि sab tv अब ड्रामा शोज़ लेकर नहीं आएगा, वो कॉमेडी चैनल बनने वाला है। तो sab tv पे dhruv tara के सीज़न 2 की रिटर्न तो पॉसिबल वैसे भी नहीं होने वाली है आने वाले समय में। तो गाइस, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए dhruv tara के सारे फैंस के साथ एंड कमेंट सेक्शन में बताइएगा dhruv tara season 2 को आप कितना ज़्यादा चाहते हैं देखना एंड कितना इस शो को मिस कर रहे हैं।
आने वाले दिनों में sab tv के रिलेटेड और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।